बहुत बहुत सोगत है स्वीका हमारी जीट्रोब चैनल इस्ट्रोब मेडिया में वह राज राप देखरें हैं इस्ट्रोब चैनल व्यार विश्चे विदाले मजब फिरपूर 21-24 के पार्टिरी के छात्र शात्र है या वैसे भी एस्ट्रोइंट हो सकते हैं जो 20-23 के हो पार पार्ट 1 पार्ट 2 नहीं तो अब जो 21-24 के पार्ट 3 परिक्षा के बारे में जो एक्जाम में कलेंडर में मिंशन था 10 जून से ये एक्जाम होना था अभी तक के परिक्षा फॉर्म भी फिल अप नहीं किये गा है और अब तो जहां तक के जानकारी मिली है प्लानिंग जून में अलग भग है अब शुरू हो गई है जून जुलाई अगस्त तक और बहुत सारी वकैंसी जो है कि अगस्त सिप्टेमबर तक जो है वो आती है लेकिन विखार विश्य विदाले में जो प्लानिंग चलना है जहां तक की पते चला है कि पहले पार्ट 1 एक्जाम ले था जो कि अभी तक के हुआ नहीं है तो उसके लेने की योजना चल लेए यदि हम बात करें 237 का तो देखिएगा पॉइंट नमर देखिएगा तो 10 यहां पर सेकेंड सेमस्टर 22 मई से एक्जाम होना था सेकेंड सेमस्टर का 23 वाले का उसके बास से 10 जून से पार्ट 3 का ए 10 जून से लेने की योजना चल लई है कुछ तक यह भी कहा जा रहा है कि पार्ट 1 स्पेसल एक्जाम और सेकेंड सेमस्टर के एक्जाम के लिए लगभग रूटीन भी तयार हो गई है वेरिफिकेशन अभी नहीं हुआ है रूटीन का इसलिए वो बाहर नहीं आ पार रहा है लेकिन तमामें स्टुएंट मैंने इस साब से पहले 21-24 के पार्ट 3 का एक्जाम हो जाना ची था ताकि वैसे स्टुएंट इनका पार्ट 1 पार्ट 2 दोनों किलियर है वो पार्ट 3 का एक्जाम 21-24 वाले वो जल से जल किलियर करते और आने वाली वेकैंसीज हो यह आलगा उन पार्ट 2 दोनों किलियर होगा बस पार्ट 3 किलियर नहीं के कारण अभी जो बिहार इंटर्स एक्जाम होने वाला है उसका फॉरम नहीं भर पाए और और वी जह की अलगलग जो वगैंसी आई है उनके भी फॉर्म फिलिप नहीं किये पाए और यहीं सब जो रीजन है पार् के पार्ट 3 का एक्जाम फॉरम कब से भरा जाएगा इसके ओपर इनवर्सिटी जो की रिपोर्ट देना बंद कर दी है लगबग पिछले 15 दिनों में किसी भी परकार की चया जो ब्रुट चोबिस के पार्ट 3 एक्जामेशन फॉरम कब से भर जाएगे वो और पार्ट 3 एक्जाम का नया डेट क्या होगा क्योंकि यह तो साब साब क्लिए है कि 10 जुन अब फेल हो गया क्योंकि अभी तक के एक्जामनेशन form ही नहीं fill up किये गए हैं तो exam 10 उन से possible कैसे ये भी जो है कि जा सकता है फिल हो गया और exam यदि second semester और part 1 special exam पहले यदि लेती है university तो फिर ये part 3 का exam जुलाई तक चला जाएगा आप लोग बताईए क्या part 3 exam पहले हो जाना चाहिए या part 1 special और second semester का exam पहले होना चाहिए तेखिए यदि मेरे से पूछेगा तो part 3 का exam पहले हो जाना चीत है second semester वाले को कहीं admission तो लेना नहीं है वो final year की परिक्षा तो है नहीं part 1 है special exam लेना जरूरी है ताकि part 1 जिनका अभी तक है फंसा हुआ है वो clear हो जाए लेकिन हा part 3 पहले हो जाता तो वैसे student जो किसी दूसरे state में किसी से जाकर के करना चाहते हैं और वहां पर admission की परकेरिया जस्त शुरू होने वाली है यह शुरू हो गई है यह उनका result आ जाता तो जल से जल जो है कि वह चात्र चात्र है वह आगे का जो है कि अपना प्रहाई continue कर पाते 2024 में ही और जो vacances गौर्मेंट वाले ही जो आती है जिस तो पार्ट वन स्पेसल एक्जाम और सेकंड सिमेस्ट्र का एक्जाम जो की कहा जा रहा है कि 10 जून से हो जाएगा routine जस्त जस्त जकी उसका जाल किया जाएगा routine वगरे भी उसका तियार है अपने अपनी रैक कॉमेंट में रख सकते हैं बाकि देखिए कोशिश तो है कि पह भी होगे मैं आपको बताएंगे बाकि हम लोग भी जहकी वहाँ पर कह रहे है कि पार्ट जीरी एक्जाम पहले हो जाता तो अच्छा रहा था देखिए रिक्वेस्ट तो करी रहे हैं बाकि जो भी होगा हम आपको बताते रहेंगे बहुत बहुत धन्वाद आपका इस दु कि दो कि खिए न शीम बताते हैं छोर के बताते हैं व